हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। सो आज का जो आज का जो टॉपिक है बच्चों, बहुत प्यारा सा टॉपिक है और बहुत आसान है, बहुत आसान है, ठीक है। दो आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा हमको निकालनी है। क्या निकालनी है? स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले चित्र समझेंगे। अब क्या बोल रहा है, दो आवेशों के निकाय की, मतलब दो आवेश हमारे पास होने चाहिए, दो आवेश होने चाहिए, यूँ कहें बिंदु आवेश होने चाहिए, और उनके बीच हमको स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। तो चलिए, दो आवेश बिंदु ए और बिंदु बी पर रखे हुए हैं। तो दो आवेश बिंदु ए पर हम मान लेते हैं Q1 और बिंदु बी पर Q2, और इनके बीच की दूरी r है, ठीक है। तो यही चीज आप हम, आ, यही चीज हम लिखेंगे भी, क्योंकि परीक्षा में लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे कि माना, माना दो बिंदु ए तथा बी पर आवेश, आवेश क्रमशः Q1 व Q2, Q1 व Q2, Q1 और Q2 R दूरी पर रखा हुआ है, ठीक है। ये तो लिख ही लेंगे कि दो, अ, बिंदु आवेश ए तथा बी पर रखा हुआ है Q1 और Q2, जिनके बीच की दूरी R है। तो आप इस प्रकार से कुछ भी लिख सकते हैं। अब, अब अगर, अगर देखिए इस, इस व्यंजक के लिए ना, इस व्यंजक के लिए दो चीज निकाल लीजिए, काम खत्म। एक पहला विभव और दूसरा कार्य, पहला विभव दूसरा कार्य, ये रट लीजिए, पहला विभव दूसरा कार्य, ठीक है। तो अब, अब Q1 के कारण देखिएगा, Q1 के कारण आप बताइए B पर विभव कितना होगा। Q1 के कारण बिंदु B पर पहले विभव निकालेंगे हम, ठीक है, विभव निकालेंगे। क्यों? क्योंकि विभव का भी काम आने वाला है, तो विभव निकालना पड़ेगा। Q1 के कारण बिंदु B पर विभव बच्चों कितना होगा, उस पर कितना विभव होगा, तो हम जानते हैं कि V बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not और Q1 बटे आर। क्या ये नहीं होता है? समीकरण एक दे दीजिए भाई। <clears throat> Q1 के कारण B पर हमने विभव निकाल लिया, कितना होता है? V बराबर एक बटे चार pi epsilon not Q, Q one बटे आर, ए फार्मूला होता है, ये क्या होता है? फार्मूला। ये क्या होता है? फार्मूला, ठीक है। तथा मैं आपसे पूछूं कि आवेश Q2 को अनंत, अनंत से <clears throat> B तक लाने में, लाने में किया गया कार्य बताइए, तुरंत बताइए कार्य, ठीक है। देखिए, तथा आवेश Q2 को हमने पहले विभव निकाल लिया, Q1 के कारण B पर विभव एक बटे चार पाई एप्सिलॉन क्यू बटे क्यू वन बटे आर, जो कि यहाँ पे लिख दिया है। अब दूसरा चीज कि Q2 को, इस आवेश को हम मान लेते हैं कि इस आवेश को हम अनंत से B तक, B पर लेके आ रहे हैं, तो क्या होगा? हमने एक फार्मूला पढ़ा था V बराबर W बटे Q, क्या नहीं पढ़ा है? V बराबर W बटे Q, क्या नहीं पढ़ा है? तो W बराबर यहाँ से क्या हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो V, V into Q, V into Q। तो आवेश Q2 को अनंत से B तक लाने में किया गया कार्य जो होगा हम इस फार्मूले से निकाल लेंगे, W बराबर क्या हो जाएगा, W बराबर V into Q के जगह पे Q2 हो जाएगा, क्योंकि Q2 को लेकर आ रहे हैं, Q2 <clears throat> Q2 हो गया। समीकरण एक से V का मान रख दीजिए इसमें, तो W बराबर क्या आ जाएगा बच्चों, एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे आर। देखिए V के जगह पे इसको रख दिया यहाँ पे, और Q2, Q2 है तो रहने दीजिए, क्या दिक्कत है, Q2 है तो रहने दीजिए। अब बच्चों बात यह है कि हमने कार्य निकाल दिया और यही जो कार्य है यही इस निकाय में, इस निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होती है, ठीक है, संचित होती है या निहित होगी, ठीक है। <clears throat> क्या लिखेंगे, यही कार्य, यही, यही कार्य इस निकाय में, जो बच्चों हमने कार्य निकाला है ना, यही जो कार्य है निकाय में, इस निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में निहित होगी। बच्चों यही जो कार्य है, यही जो कार्य है इस निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में होती है। तो इसको अगर सजा के लिखें या स्थितिज ऊर्जा के रूप में अगर लिखें तो स्थितिज ऊर्जा को यू से दर्शाते हैं, ठीक है, यू से दर्शाते हैं। तो W के जगह पे बाकायदे हम यू लिख देंगे और ये हो जाएगा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन not और Q one Q to बटे आर। इसको ऐसे कर दीजिए, इसको ऐसे कोष्टक बना दीजिए, जी हो गया। तो डब्ल्यू यू बराबर क्या हो गया, एक बटे चार pi epsilon naught Q one Q two बटे आर। यही आपका स्थितिज ऊर्जा के लिए व्यंजक था। दो आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक यही है। I hope आपको समझ में आया होगा। और भी अगर कोई भी डाउट होता है तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।